Hello everyone, this is Siddhesh sir from Global Science Academy. Last lecture में हम लोगों ने स्टडी किया था रिगार्डिंग पैरेलल Axes theorem और परपेंडिकुलर Axes theorem, जिसमें हमने ये स्टडी किया था कि अगर किसी भी बॉडी के सेंटर ऑफ मास में से अगर कोई एक्सिस पास हो रहा है और उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आईसी हमें पता है, तो उसके पैरेलल अगर कोई और एक्सिस बनता है तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा, जिसके लिए हम पैरेलल Axes theorem लेते थे। साथ ही साथ हमने ये भी स्टडी किया था कि किसी भी बॉडी के सेंटर ऑफ मास में से अगर कोई एक्सिस पास हो रहा है और उसके परपेंडिकुलर एक्सिस को अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें चेक करना है तो वो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा, उसके लिए हम परपेंडिकुलर Axes theorem स्टडी किया था हमने। और ये दोनों एक्सिस के जो इक्वेशन थे वो थे, जैसे कि पैरेलल एक्सिस के लिए था I zero is equal to I C plus M H square. वही अगर हम परपेंडिकुलर Axes theorem की बात करें, अगर बॉडी आपकी एक्स वाई प्लेन में है so I X plus I Y is equal to I Z, ये हमने स्टडी किया था। अब इन दोनों भी फॉर्मूले के या फिर ये दोनों भी जो थियरम्स हैं उनके क्या एप्लीकेशंस हैं, अलग-अलग शेप्स जो होते हैं जैसे कि ring, disc, थिन रॉड या फिर Sphere हुआ, इनके अंदर इनके क्या एप्लीकेशंस हैं, इनमें अगर बॉडी घूमती किसी एक्सिस के अलोंग तो वो कितने एंग-, अ, कौन से मोमेंट ऑफ इनर्शिया से उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा, इन सब के बारे में हम इस स्लाइड में प्रॉपरली जानेंगे। सो आप पूरी तरीके से इसके ऊपर ध्यान दीजिएगा। सो, अब आपके सामने जो दिख रहा है, जो स्लाइड है पूरा का पूरा, वो है एप्लीकेशन ऑफ Axes theorem. जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ के अंदर जो सबसे पहला जो शेप है वो है, यहाँ पर आप अगर देखोगे सो यहाँ पर है ring. सो जब भी हम बात करते हैं ring और disc की, तो इसके अंदर जो फॉर्मूले होते हैं वो समझना बहुत आसान होता है। बस आपको कुछ चीज़ों के ऊपर ध्यान देना पड़ता है जो मैं आपको समझाऊंगा अभी, उसके ऊपर आपको ध्यान देना है। फिलहाल आपको स्क्रीन के ऊपर यहाँ पर एक disc दिख रहा है। सपोज हम बात करते हैं कि ये जो disc है वो एक सर्टन प्लेन में है, जैसे कि अगर आप डायग्राम में आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर एक मैं प्लेन ड्रॉ कर रहा हूँ लाइक दिस। अगर ये कोई ऐसा प्लेन है, उस प्लेन के अंदर फिलहाल ये disc है। इस प्लेन का ये जो एक्सिस है, suppose this is x, x axis, this is Y axis suppose, और इसका जो जेड एक्सिस है वो ऐसा है। So now right now this disc is in X Y plane. So X Y plane में disc है, लेकिन अगर आप ये ग्रीन वाला जो एक्सिस देख रहे हो बीच में वो जेड एक्सिस है। सो इसका मतलब है इस एक्सिस ऑफ रोटेशन को बोलेंगे it is axis of rotation passing through the centre of the disc and perpendicular to the plane, because जो एक्सिस आपको फिलहाल दिख रहा है ये वाला, वो इस एक्स वाई प्लेन के साथ, ये जो एक्स वाई प्लेन दिख रहा है आपको, उसको परपेंडिकुलर है, डायरेक्टली वो सीधा ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा है। सो इसको बोलेंगे axis passing through the centre and perpendicular to the plane. अब ध्यान रखिए दूसरा एक्सिस होता है जिसे बोलते हैं passing through the centre and sorry passing tangent and perpendicular to the plane. Now what is passing tangent and perpendicular to plane? Pay attention. ये जो प्लेन आपने अभी देखा थोड़ी देर पहले, उसको परपेंडिकुलर तो ये है ही, अब टेंजेंट चाहिए, टेंजेंट चाहिए मतलब हम क्या करेंगे, इस एक्सिस को यहाँ नहीं रखेंगे, इस एक्सिस को यहाँ रखेंगे। सो ये आपको जो फिलहाल ये जो एक्सिस ऑफ रोटेशन दिख रहा है, this is tangent and perpendicular to plane, because ये प्लेन को परपेंडिकुलर है। अब तीसरा एक्सिस ऑफ रोटेशन भी आता है इसके अंदर, और वो जो तीसरा एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो होता है passing through centre and within the plane, मतलब परपेंडिकुलर नहीं रहेगा, विद इन रहेगा। और उसके लिए फिर जो वैल्यू रहेगी वो रहेगी like this. This is axis of rotation passing through centre and within the plane. अब ये अलोंग द एक्स एक्सिस है, जैसे कि थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था। लेकिन कुछ लोग सोचते हैं सर इसमें एक और भी चीज है, passing through centre within the plane एक और भी एक्सिस आ सकता है। जी हाँ, वो एक्सिस है ये वाला, पासिंग थ्रू सेंटर, या फिर फिलहाल अगर मैं दिखा दूं आपको, passing through centre and within the plane, ये वाई एक्सिस के अलोंग है। इसका मतलब है यहाँ पर पासिंग थ्रू सेंटर और विद इन द प्लेन दो एक्सिस आएंगे, एक वाई एक्सिस और दूसरा एक्स एक्सिस। और जो तीसरा एक्सिस है जो आपको दिख रहा है यहाँ पर वो जेड एक्सिस है, लेकिन वो passing through centre perpendicular to plane है, करेक्ट। तो हमें अब तीसरा एक्सिस भी पता चल चुका है। तीसरा एक्सिस जो है वो है passing through centre and within the plane. अब चौथा एक्सिस होता है, वो होता है टेंजेंट विद इन द प्लेन। अब इसको हम कैसे समझे sir? Very simple, passing through centre within the plane कैसे था? Passing through centre within the plane था ऐसे, तो टेंजेंट विद इन द प्लेन रहेगा लाइक दिस या फिर लाइक दिस. तो ये कोई भी जो होगा वो रहेगा tangent within the plane. So हमने अब तक चार एक्सिस के बारे में स्टडी किया हुआ है, जिसमें से जो पहला है वो है, आप गौर से ध्यान दीजिए, बहुत ज़रूरी है। Very first is it is passing through centre and perpendicular to plane. Next is passing through centre and within the plane. तीसरा tangent perpendicular to plane like this, and चौथा tangent within the plane like this. तो इन चारों के लिए disc as well as ring, imagine करते हैं ये ring है तो एज वेल एज ring भी कैसे घूमेगा इसके बारे में हम स्टडी करेंगे। तो हम लोग वापस जाते हैं उस फॉर्मूले के पेज पे जहां पर आपको सब कुछ मैं समझाऊंगा प्रॉपरली, पे अटेंशन। ओके, सो अब अगर आप गौर से ध्यान दे रहे हो तो आपको यहाँ पर समझेगा, यहाँ पर एक डायग्राम है ring, जो सबसे पहला शेप है उसमें ring है, उसका मास है एम, जो भी है, रेडियस उसका आर है। और जो पहला एक्सिस है वो जैसे कि मैंने आपको अभी समझाया था, it is passing through centre and perpendicular to plane. इसका फॉर्मूला, हर एक के जो पहले फॉर्मूले आपको ध्यान रखने हैं, because आपके डेरिवेशंस जो है वो सभी के नहीं दिए हुए हैं। आपके सिलेबस में सिर्फ एक ही चीज़ का डेरिवेशन दिया हुआ है और वो है ये डिस्क के फॉर्मूले का, जो आप देख रहे हो यहाँ पर M R square by two, जो मैंने आपको डिराइव करके दिया था। लेकिन बाकी सभी के कोई पहले पहले जो फॉर्मूले वो आपको डेरिवेशन करके नहीं दिए हुए, वो आपको याद रखने हैं। तो ring का जो फॉर्मूला होता है centre, passing through centre and perpendicular plane का, वो होता है एम आर स्क्वायर, जैसे कि आपको फिलहाल डायग्राम में दिख रहा है। अब दूसरा जो एक्सिस आपको दिख रहा है या फिर दूसरा जो आपको डायग्राम नजर आ रहा है, which is this, pay attention, जो कि ये वाला है डायग्राम, उसमें अगर आप देखो तो हमें इस एक्सिस के बारे में तो पता है, आईसी का जो वैल्यू है वो तो एम आर स्क्वायर है जो हम यहाँ पर जान चुके हैं, लेकिन हमें चाहिए कि इस एक्सिस के अलोंग मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा। मतलब अगर ये ring I T या फिर टेंजेंट के अलोंग अगर गोल गोल घूमे तो इसका फॉर्मूला क्या होगा। अगर आप गौर से देख रहे हो तो आपको समझेगा ये दोनों जो एक्सिस फिलहाल के लिए आपको दिख रही है एक दूसरे के साथ पैरेलल है, जिसके वजह से हम यहाँ पर पैरेलल Axes theorem लगाएंगे। पैरेलल Axes theorem यहाँ पर बनेगा I T is equal to I C plus M H square. I C की वैल्यू तो हमें ऊपर से ही पता है, जो हमने पता है that is M R square. अब एम एच स्क्वायर भी यहाँ पर रखना है। एच का मतलब होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, H is nothing but it is distance between the two axes. अगर आप गौर से देख रहे हो तो ये जो डिस्टेंस रहेगा that will be H, but वो तो रेडियस है। इसका मतलब है आई सी का जो वैल्यू है वो तो ऊपर से आएगा, एम आर स्क्वायर जो हमने इधर डाल दिया, और एम एच स्क्वायर में एच का वैल्यू जो है वो तो रेडियस ही है यहाँ पर, सो इसीलिए वो एच का वैल्यू यहाँ पर आर आ गया, जिसकी वजह से फॉर्मूला हो गया M R square plus M R square which will become two M R square. So ध्यान रखिए, डिस्क के लिए passing through tangent and perpendicular to plane will be two M R square. अब तीसरा डायग्राम की तरफ अगर आप ध्यान देते हैं, सो वहां पर मैंने तीनों एक्सिस ड्रॉ किए हैं, एक्स, वाई और जेड, और जिसके along magnetic sorry, uh, moment of inertia जो है वो है I X, I Y, I Z, जिसमें से I Z जो है वो तो आई सी ही है अगर आप गौर से देखो ऊपर, और आई एक्स और आई वाई जो है वो passing through centre within the plane है। अब ये तीनों भी अगर आप गौर से देखो तो एक दूसरे तीसरे के साथ परपेंडिकुलर है, जिसके वजह से यहाँ पर परपेंडिकुलर Axes theorem लगेगा। जैसे कि मैंने बताया था, अगर बॉडी एक्स वाई प्लेन में जैसे कि यहाँ पर है तो आपका परपेंडिकुलर Axes theorem बनेगा I X plus I Y is equal to I Z, जहां पर आई एक्स जो है वो आई डायमीटर है, क्योंकि जो आप एक्स एक्सिस देख रहे हो पूरा वो उस ring का डायमीटर है। तो आई एक्स को हमने लिया आई डायमीटर, आई वाई को भी हमने लिया आई आई डायमीटर, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो, और I Z तो आई सी है, तो जिसकी वजह से उसको लिया I C. Now I diameter plus I diameter is two times I diameter is equal to I C. तो एक नेक्स्ट स्टेप आएगा इसके अंदर। So I D plus I D will be two I D which is equal to I C. So what is I D now? I D is I C और ये टू जो है वो डिवाइड हो जाएगा यहाँ पर। So I D is I C divide by two, जो कि आपको नेक्स्ट स्टेप दिख रहा है। आई सी का वैल्यू हम इक्वेशन नंबर वन से ही लेंगे, जो कि हमने यहाँ पर ही लिया हुआ है, जो इक्वेशन नंबर वन है आई सी का। So that is I C is equal to M R square, so I C by two will be M R square by two. तो ये वैल्यू जो है वो I dis I sorry I diameter का हो जाएगा, which is also called as passing through centre within the plane. अब जो लास्ट है चौथा वाला, जी हाँ आप देख रहे हो, ये जो एक्सिस है वो passing through centre within the plane है, और उसी के साथ ये जो टेंजेंशियल प्लेन है उसे हम बोलेंगे passing tangent and within the plane. अगर आप गौर से देखो, अब ये दोनों जो है वो एक दूसरे के साथ पैरेलल है। अब इसमें पैरेलल Axes theorem वापस लगेगा। इस ये भी टेंजेंट है, अब कुछ लोग बोलते हैं सर ये भी टेंजेंट है और ये जो ऊपर था वो भी टेंजेंट था। तो अगर आप गौर से देखो, जो ऊपर वाला है उसे मैंने I T बोला है और ये जो दूसरा वाला है उसे हमने नाम दिया I T dash.
सो अब यहाँ पर पैरेलल Axes theorem लगेगा, I T dash is equal to I D plus M H square. क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया था, लोग ऐसे सोचते हैं कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो पैरेलल Axes theorem का होता है उसमें हम हमेशा यही याद रखेंगे कि I O is equal to I C plus M H square, but हमें याद रखना है आई ओ मतलब पैरेलल एक्सिस और आई सी मतलब एक्सिस जो सेंटर से पास हो रहा है। सो यहाँ पर वही, इसीलिए ये फॉर्मूला मॉडिफाई हो जाएगा, आई ओ की जगह आ जाएगा I T dash और आई सी की जगह पर जो सेंटर से पास हो रहा है पैरेलल वाला वो I D है। सो इसीलिए I T dash is equal to I D plus M H square. अच्छा, I D का वैल्यू तो ऊपर से ही मिला है हमें, तो वही वैल्यू हम यहाँ पर पुटअप करेंगे। So M R square by two plus M H square, H तो आर ही है, अगर आप डायग्राम में देखो दोनों एक्सिस के बीच का डिस्टेंस are है। सो इसीलिए आपका फाइनल फॉर्मूला हो जाएगा इसके लिए three by two M R square. So एक बार ये पूरा का पूरा जो कॉन्सेप्ट है अगर वो ring में आपको समझ में आ जाता है, जैसे कि passing through centre perpendicular to plane, tangent perpendicular to plane, passing through centre within the plane मतलब डायमीटर के अलॉन्ग, और टेंजेंट विद इन the plane, तो यही सेम स्टेप्स आपको फॉलो करनी होती है डिस्क के अंदर भी। सो अगर हम डिस्क के तरफ प्रॉपरली देखें यहाँ पर, सो आपको नजर आएगा अब यहाँ पर, पे अटेंशन, ये डिस्क है। डिस्क में जो सेंटर से पास होने वाले एक्सिस का मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, जिसका डेरिवेशन हमने किया था, वो है I C is equal to M R square by two. फर्क सिर्फ इतना ही है, ring में वो एम आर स्क्वायर था जैसे कि आप देख पा रहे हो, और डिस्क में वो M R square by two है। बाकी इसके आगे के सारे स्टेप्स पहले जैसे ही हैं। अब दूसरा जो एक्सिस आएगा वो आएगा टेंजेंट परपेंडिकुलर टू प्लेन, जैसे कि आप डायग्राम में देख पा रहे हो यहाँ पर tangent perpendicular to plane. Method वही है फिर से एक बार जो साइड में थी, I C plus M H square, but यहाँ पर फर्क ये है कि ring में जो आई सी था वो एम आर स्क्वायर था, जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ का एम आर स्क्वायर, लेकिन यहाँ पर डिस्क में जो आई सी है वो यहाँ से आएगा M R square by two, बस इतना ही फर्क है। So M R square by two plus M R square, तो ये हो जाएगा three by two M R square. अब नेक्स्ट प्रोसेस की जब हम बात करेंगे, थोड़ा आगे जाएँगे हम, सो फिर से एक बार वही मेथड जो कि आप देख पा रहे हो, it is what is I D, so same formula आएगा। I D जैसे यहाँ पर भी था आई सी बाई टू, वो यहाँ पर भी वही रहेगा I C by two, but I C की जो वैल्यू है वो अब यहाँ पर चेंज हो गई है। आई सी की वैल्यू जो यहाँ पर है वो M R square by two है, तो M R square by two divide by two अगर आप करते हो तो आपका वैल्यू जो है वो M R square by four हो जाएगा, जैसे कि आप देख रहे हो। फिर चौथा डायग्राम जैसे कि ring में है वैसे ही डिस्क में भी आएगा, और फॉर्मूला आपका आएगा I T dash is equal to I D plus M H square, but I D के वैल्यू जैसे आगे आप देख रहे हो ऊपर वो M R square by four है plus M R square, so calculation के बाद बनेगा five by four M R square. In short, ring और डिस्क के फॉर्मुलेशंस का जो मेथड है, फॉर्मूले डिराइव करने का जो मेथड है वो एक जैसा ही है, बस पहला फॉर्मूला जो है वही अलग अलग है। ring में एम आर स्क्वायर है तो डिस्क में M R square by two है। अब ये दो शेप्स के अलावा भी काफ़ी सारे शेप्स है जिसके बारे में हमें स्टडी करना है। तो जो तीसरा शेप आता है वो है थिन रॉड, जिसके बारे में आपको स्टडी करना है। इसके फॉर्मूले सिर्फ आपको याद रखने, बिकॉज इसके डेरिवेशंस आपको फिलहाल इस साल के सिलेबस में नहीं है। इनके ऊपर बेस्ड आपको एंट्रेंस में और बोर्ड्स में न्यूमेरिकल्स आएंगे तो आपको फॉर्मूले याद रखने। कंसीडर थिन रॉड के लिए हम ध्यान रखते हैं। कंसीडर एक रॉड है जिसकी लेंथ के कंपैरिजन में उसका थिकनेस बहुत कम है। सो ऐसे रॉड को हम बोलेंगे थिन रॉड। अगर उसकी लेंथ है एल, जैसे कि आप डायग्राम में देख पा रहे हो, अगर उसकी लेंथ है एल, तो इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर एक्सिस सेंटर से पास हो रहा है तो along centre axis moment of inertia होता है M L square by twelve, where M is mass of the rod, L is length of the rod and twelve वो जो नंबर है कांस्टेंट वो डेरिवेशन से आता है, लेकिन वो आपको नहीं है। अब इसकी एक स्पेशल केस है, अगर ये रॉड सेंटर के अलोंग इस तरीके से घूमने के बजाय अगर एंड के अलोंग घूमता है, मतलब अगर इसका एक्सिस जो है वो एंड में है लाइक दिस, सो अगर ये एंड एक्सिस पे घूमता है लाइक दिस, सो ये पूरा रॉड ऐसे घूमेगा पूरा, है ना। सो उस वक्त मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा? सो जिन लोगों को अब समझ में आ गया होगा कि सर आईसी के लिए तो हमें ऊपर मिल गया और अभी जिसकी हम बात करें आई एंड, वो तो आईसी के साथ पैरेलल है, तो हम एग्जैक्टली यहाँ पर लगाएंगे पैरेलल Axes theorem, जैसे कि आप देख रहे हो, और आई ई का वैल्यू हो जाएगा I E is equal to I C plus M H square. अब एच का वैल्यू क्या है? एच मतलब इन दोनों के बीच का डिस्टेंस। अगर ये पूरा रॉड एल है और ये एग्जैक्टली हाफ है उसका, तो ये एल बाई टू हो जाएगा। अच्छा, मतलब एच का वैल्यू जो है वो एल बाई टू है, so this H is L by two, तो एल बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो एल स्क्वायर बाई फोर हो जाएगा, जिसकी वजह से आपका फॉर्मूला बनता है M L square by twelve plus M L square by four. Cross multiply calculations करने के बाद आपका आंसर आएगा M L square by three. So ये एंड के लिए है जो कि आपको याद रखना है। सो ये दो फॉर्मूले जो है वो थिन रॉड के लिए हो गए। अब इसके बाद हम जाएंगे आगे Sphere के लिए। सो अगर आप गौर से देखो अब यहाँ पर डायग्राम में, सो यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट आ रहा है which is for sphere. So इसके बारे में हम अब प्रॉपरली देखेंगे, जस्ट पे अटेंशन। तो अब अगर हम Sphere की बात करते हैं तो जैसे कि आपके सामने Sphere का डायग्राम है यहाँ पर। सो Sphere में दो टाइप के स्फीयर्स होते हैं, एक होता है सॉलिड Sphere और दूसरा होता है हॉलो Sphere. जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर, अब सॉलिड Sphere के केस में अगर ये कोई Sphere है, जैसे कि आपको सामने दिख रहा है, ये सॉलिड है मतलब अंदर से भरा हुआ है पूरी तरीके से, उसके सेंटर से अगर हम उसे स्पिन करते हैं, जैसे कि नॉर्मली हमारी अर्थ अपने सेंट्रल एक्सिस के अराउंड घूम घूमती है, तो इसका एग्जाम्पल है वही। तो इसके लिए जो फॉर्मूला होगा वो होगा I C is equal to two by five M R square. So pay attention, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, two by five M R square. ये सारे फॉर्मूले आपको टेक्स्ट बुक में मिल जाएंगे, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ two by five M R square. साथ ही साथ इसका एक और स्पेशल केस है कि अगर आपको सेंटर के अलोंग तो पता है, लेकिन अगर आपको टेंजेंट के अलोंग पता करना है So simple सी बात है, यहाँ पर पैरेलल Axes theorem लगेगा। I tangent is equal to I C plus M H square, I C तो two by five M R square है, प्लस एच जो है वो तो रेडियस ही है। सो, जिसके वजह से two by five M R square plus M R square that will become seven by five M R square. So solid sphere के केस में सेंटर के along two by five M R square और टेंजेंट के along seven by five M R square. वही अगर हम थोड़ा साइड में जाते हैं और हॉलो Sphere की बात करते हैं, इमेजिन करते हैं कोई हॉलो Sphere है, जैसे कि जो हम क्रिकेट का फुटबॉल का जो भी बॉल देखते हैं वो जो है वो हॉलो Sphere है, अंदर से खाली होता है। अगर वो अंदर से खाली होता है, ऐसे Sphere के लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला अगर हम देखें, सो आई सी जो होगा वो होगा two by three M R square, और टेंजेंट अगर आप सिमिलरली निकालो so it will be two by three M R square plus M R square by parallel axis theorem, it will become five by three M R square. So spheres के लिए ये दो फॉर्मूले हैं। अब हम बात करते हैं cylinder की। तो फिलहाल के लिए there are also two kinds of cylinders, one is hollow cylinder and other is solid cylinder. तो जैसे कि आप देख रहे हो हॉलो cylinder जो कि आपके सामने यहाँ पर है, हॉलो cylinder के सारे फॉर्मूले जो होते हैं जनरली जिस तरीके से इसे फिलहाल रखा है वो ring के तरह ही होते हैं, because अगर आप छोटे-छोटे या फिर कोई भी एक साइज के बहुत सारे रिंग्स एक के ऊपर एक रख दो, बहुत सारे रिंग्स एक के ऊपर एक रख दो, तो आपको जो है वो एक हॉलो cylinder मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास ये एक ring है, उसके ऊपर आपने एक और ring रख दिया, उसके ऊपर आपने और एक ring रख दिया, और एक ring रख दिया, ऐसे करके अगर आपने एक साइज के अगर बहुत सारे रिंग्स अगर एक दूसरे के ऊपर रखें तो वो एक हॉलो cylinder बन जाता है, लाइक this. सो इसीलिए hollow cylinder same as ring. वही अगर आप सॉलिड cylinder की बात करो तो एग्जैक्टली अगर आप इमेजिन करते हो आपके पास बहुत सारे डिस्क्स हैं, सीडीज जो हम बोलते हैं, कॉम्पैक्ट डिस्क्स, वो अगर आप एक के ऊपर एक रखो तो आपको सॉलिड cylinder मिलेगा, जिसका मतलब है it is same as disc. लेकिन इसमें भी एक स्पेशल केस है, ये फिलहाल के लिए जिस तरीके से एक्सिस पास हो रहा है वो वर्टिकली पास हो रहा है इनमें से, लेकिन एक मेथड है जिसे बोलते हैं ट्रांसवर्स एक्सिस, तो जिसके बारे में यहाँ पर फिलहाल नहीं दिया है, लेकिन उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। So pay attention, just pay attention. What is transverse axis? अगर हम बोलते हैं कि कोई हमारे पास cylinder है लाइक this, उसको हमने ऐसे रखा हुआ है और एक्सिस ऑफ रोटेशन जो है वो इधर से पास हो रहा है, सेंटर से, तो ये एक फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है सिर्फ। कुछ लोग बोले सर ये तो थिन रॉड की तरह हुआ, बट इधर ध्यान देने लायक बात ये है कि यहाँ पर ये cylinder है, इसकी जो थिकनेस है वो थिन रॉड की तरह नेग्लिजिबल हमने नहीं ली है, जिसके वजह से लेंथ है इसका एल और इसका जो रेडियस रहेगा, पे अटेंशन, इसका जो रेडियस रहेगा यहाँ से वो रहेगा आर. सो ऐसे केस में आपका जो फॉर्मूला बनता है उसके लिए वो बनेगा, pay attention, it is M L square by twelve plus M R square by four. तो ये जो फॉर्मूला है ट्रांसवर्स एक्सिस के लिए वो आपको याद रखना है that I is equal to M L square by twelve plus M R square by four. ये एक्स्ट्रा फॉर्मूला सिर्फ आपको याद रखना है, जो कि आपको एग्जाम्स में, बोर्ड्स में नहीं बट एंट्रेंस में आपको काम में आ सकता है। सो ये जो सारे शेप्स हमने आज स्टडी किए, ये आपको एग्जाम्स में बहुत अच्छे तरीके से याद रखना है, इनके सारे फॉर्मूले याद रखने, जिसके वजह से एंट्रेंस एग्जाम्स में इसका बहुत ज़्यादा यूज़ आपको आएगा। Thank you so much.